Hello and welcome to Johar IQ। आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। JSSC ने फाइनली एग्ज़ाम डेट अनाउंस कर दिया है and it is 14th and 15th of October जब आपका एग्ज़ाम होने वाला है। आज 15 जुलाई है, एग्ज़ाम 14th 15th अक्टूबर को होने वाला है। आपके हाथ में एग्जैक्टली 3 मंथ्स है। क्या आप एग्ज़ाम के लिए रेडी हैं या फिर आप प्रेशर फील कर रहे हैं कि इतना बड़ा सिलेबस इतने कम समय में कैसे कंप्लीट करूँगा, या फिर आप डरे हुए हैं कि एग्ज़ाम क्लियर होगा या नहीं होगा, मेरा प्रिपरेशन अप टू मार्क है या नहीं है, या फिर आप कंफ्यूज हैं कि पढ़ें तो क्या पढ़ें, कैसे पढ़ें, ये 3 मंथ्स को कैसे प्लान करें कि हम लोग का सिलेक्शन कंफर्म हो जाए। I understand कि अगर आप टाइम बाउंड मैनर में प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये इमोशंस नॉर्मल है। So take a deep breath. Johar IQ brings the ultimate strategy video. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि this is the only strategy video you will need to clear JSSC CGL। So इस वीडियो को अंत तक देखो, एक फाइनल स्ट्रैटेजी बनाओ और उस स्ट्रैटेजी को 3 मंथ्स तक रिगरसली फॉलो करो। अगर आप बार बार स्ट्रैटेजी बदलते हो तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। Just stick to one strategy. देखो, आप बार बार अगर स्ट्रैटेजी बदलते हो तो इससे होता क्या है कि जो फोकस आपको पढ़ाई पे करना चाहिए वो फोकस आप स्ट्रैटेजी बनाने में लगा देते हो और पढ़ाई फिर कुछ होता जाता है नहीं। तो please stick to one strategy. So I will tell you again, this is the only strategy video you will need to clear JSSC CGL। So welcome back. Let's dive into the ultimate strategy which we have for you. एक अल्टीमेट स्ट्रैटेजी बनाने के लिए सबसे पहले we need to understand the syllabus, और सिलेबस से रिलेटेड मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें मैंने सिलेबस को बहुत डिटेल तरीके से बताया है, टॉपिक वाइज बताया है एंड क्या क्या रिसोर्सेज चाहिए सिलेबस को मास्टर करने के लिए वो भी बताया है। तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जा कर के वो वीडियो प्लीज़ देखो, उससे आप सिलेबस बहुत अच्छे तरीके से समझ जाओगे, एग्ज़ाम का पैटर्न आप समझ जाओगे और क्या क्या रिसोर्सेज चाहिए वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। तो प्लीज़ जा कर के वो वीडियो देखो। आगे अल्टीमेट स्ट्रैटेजी में मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक 3 मंथ स्टडी प्लान। ये स्टडी प्लान ऐसा है कि आप सिलेबस को 3 टाइम्स कवर करोगे एंड आप बहुत सारे टेस्ट भी लगाओगे।
आगे अल्टीमेट strategy में मैं आपको एक सब्जेक्ट वाइज strategy भी बताऊंगा। देखिए, आपको यही समझना पड़ेगा कि कुछ टॉपिक, कुछ सब्जेक्ट ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है दूसरे टॉपिक से। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए, झारखंड में 40 क्वेश्चन रहेंगे, जनरल स्टडीज़ में 30 क्वेश्चन रहेंगे। झारखंड के लिए आपको बस 7 टॉपिक करना है, वही जनरल स्टडीज़ के लिए आपको 6 सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे। सो ऑब्वियसली आपका फोकस मेन यहाँ पे होना चाहिए कि आप झारखंड बहुत अच्छे से करें और ये जो 40 क्वेश्चन है यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा स्कोर करें। आप ये 6 सब्जेक्ट को करने में एक महीना लगाओगे, बट आप 30 क्वेश्चन ही करने पाओगे। तो we need to plan our time properly. इसीलिए मैं आपके लिए एक सब्जेक्ट वाइज strategy भी लेके आया हूँ कि किस सब्जेक्ट को पहले प्रायोरिटाइज़ करें, किस सब्जेक्ट को पहले कंप्लीट करें, कि हम लोग का जो स्कोर है वो एकदम स्काई रॉकेट हो जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्टडी प्लान कैसा है हमारा। मैं आपको बता दूं कि आपको हर दिन 2 सब्जेक्ट पढ़ना है। ये जो सेकंड सब्जेक्ट है एज़ पर प्लान चेंज होते रहेगा। फॉर एग्जांपल, पहले आप साइंस पढ़िएगा, फिर उसके बाद झारखंड, उसके बाद कंप्यूटर। बट जो फर्स्ट सब्जेक्ट है आपका मैथ्स एंड reasoning, वो 3 आवर आपको डेली पढ़ना है। कब तक पढ़ना है मैं आपको बताऊंगा। So let's start. आज 15 जुलाई है। आज मैं आपको पूरा दिन दे रहा हूँ, चिल करो, जितना मस्ती मारना है मार लो, क्योंकि आगे आने वाले 3 मंथ्स बहुत टफ होने वाले हैं आपके लिए। और अगर आप थोड़ा भी नेग्लिजेंट होते हैं तो सिलेक्शन भूल ही जाओ कि होने वाला है। तो let's see हमें स्टडी प्लान के हिसाब से कब क्या पढ़ना है। देखो, मैं आपको साइंस कंप्लीट करने के लिए टोटल 10 डेज़ दे रहा हूँ। साइंस से 20 क्वेश्चन आएंगे, तो साइंस एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे सिलेबस का। 16 से स्टार्ट करना है, 16 ऑफ जुलाई से स्टार्ट करना है और 18 ऑफ जुलाई तक आपको फिजिक्स पढ़ना है। 19 ऑफ जुलाई से लेकर 21 ऑफ जुलाई तक आपको बायोलॉजी पढ़ना है एंड 22 ऑफ जुलाई से लेकर 24 ऑफ जुलाई तक आपको केमिस्ट्री पढ़ना है। 25 को आपको क्या करना है कि आपको साइंस का रिविजन करना है और साइंस का एक टेस्ट भी लगाना है। देखो, ये जो आप टेस्ट दोगे वो 150 क्वेश्चंस का रहेगा, क्योंकि आपका जो पेपर 3 है वो भी 150 क्वेश्चंस का है। तो प्लीज़ आप जो भी टेस्ट लगाओगे 150 क्वेश्चंस का लगाओगे और उसे 2 आवर्स में कंप्लीट करने का कोशिश करना, क्योंकि पेपर 3 के लिए आपको 2 आवर ही मिलेगा। तो आपको टेस्ट भी ऐसा प्रैक्टिस करना है जो एग्ज़ाम पैटर्न पे बेस्ड हो और एग्ज़ाम टाइमिंग के हिसाब से भी आपको करना है। तो यहाँ पे आपका साइंस कंप्लीट हो जाता है। Let's move on to our second subject जो कि झारखंड है। झारखंड से 40 क्वेश्चन है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जीएस का। तो झारखंड में आप एकदम भी सुस्त नहीं हो सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करना है। और झारखंड में टोटल 7 ही टॉपिक है, तो बहुत जल्दी भी कवर हो जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो झारखंड को आपको 26 ऑफ जुलाई को स्टार्ट करना है।
एंड 2 अगस्त तक आपको झारखंड कंप्लीट कर लेना है। थर्ड को अगेन आप झारखंड को रिवाइज़ करोगे और आपको टेस्ट भी देना है झारखंड का। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि ये जो इतना दिन पार हुआ इसमें आप हर दिन अगेन जो मैंने आपको पहले बताया था कि 2 सब्जेक्ट डेली पढ़ना है, तो maths and reasoning 3 hours daily यहाँ पे चल रहा होगा, ये चल रहा है 3 hours daily maths and reasoning. फिर थर्ड को आपको झारखंड का टेस्ट देना है, जैसा मैंने आपको बताया था। झारखंड का टेस्ट देने के बाद आप 4 अगस्त से कंप्यूटर स्टार्ट करोगे। कंप्यूटर में टोटल 5 टॉपिक्स हैं, बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, तो वो आराम से 2 दिन में हो जाएगा। तो 4 अगस्त एंड 5 अगस्त को कंप्यूटर कर लोगे। कंप्यूटर का आपको कोई टेस्ट नहीं देना है अलग से, नो टेस्ट अलग से, क्योंकि मैंने जो आपको रिसोर्स बता के रखा है अरिहंत, अरिहंत में ऐसा है कि कुछ कुछ उसमें प्रैक्टिस सेट दिए हुए हैं और हर चैप्टर के बाद कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हैं, वो आप कर लेना, तो उधर से आपका कंप्यूटर हो जाएगा। नेक्स्ट कंप्यूटर के बाद आपको पेपर 2 पढ़ना है। सी पेपर 2 सबसे इंपॉर्टेंट है। पेपर 2 में 100 क्वेश्चन है और आपका जो कंपटीशन है वो पेपर 2 को बहुत अच्छे से पढ़ रहा है। ट्रस्ट मी, वो लोग पेपर 2 को बहुत शिद्दत से पढ़ रहे हैं और पेपर 2 में वो फोड़ने वाले हैं, तो आपको थोड़ा भी सुस्त नहीं होना पेपर 2 में। पेपर 2 को इतना अच्छे से कर लेना है कि 100 में कम से कम 85 क्वेश्चन तो आप सही करें। अगर आप इधर 85 क्वेश्चन करते हैं तो जीएस में आप थोड़ा चिल भी कर सकते हैं और आपका सिलेक्शन फिर भी हो जाएगा। तो हाँ, पेपर 2 को आपको 6 अगस्त से स्टार्ट करना है और 25 अगस्त तक कंप्लीट कर लेना है। 26 को आपको रिविजन करना है पेपर 2 का और 26 को ही आपको टेस्ट भी दे देना है पेपर 2 का। जो टेस्ट होगा आपका ये 100 क्वेश्चंस का होगा और ये एग्ज़ाम और ये टेस्ट जो है वो एग्ज़ाम सेटिंग में देना कि आपको एग्ज़ाम का फियर है कि एग्ज़ाम के दिन बहुत लोग ऐसा होता है कि एग्ज़ाम के दिन वो पैनिक कर जाते हैं, तो अगर आप एग्ज़ाम सेटिंग में टेस्ट देते रहोगे तो आप पहले से ही प्रैक्टिस करते रहोगे तो वो जो पैनिक वाला सिचुएशन है वो आपके साथ तो वो नहीं होगा। सो प्लीज़ जो आप टेस्ट दे रहोगे तो वो आप एग्ज़ाम सेटिंग्स में ही देना, एकदम प्रॉपर टाइम वाइम लगा के बैठना। Now again we will move on to GS। GS में 30 क्वेश्चन हैं टोटल, 6 सब्जेक्ट्स में पढ़ने को। तो हाँ, जीएस में अकॉर्डिंगली हम लोग टाइम देंगे, ज़्यादा मेहनत नहीं करना इधर कि एकदम हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम पढ़ रहा है, पॉलिटी के लिए आप लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हो, तो वैसा नहीं, आप आराम से ऐसा करो, आप नॉर्मल जो लूसेंट की बुक आती है वो उठाओ, उससे पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं। तो हिस्ट्री कवर करने के लिए मैं आपको दे रहा हूँ टोटल 5 डेज़। आप 27 से स्टार्ट करो, जिसमें हिस्ट्री में आपको, हाँ हिस्ट्री में आपको एंशिएंट भी करना है, मिडिवल करना है और आपको मॉडर्न भी करना है। 27 अगस्त से स्टार्ट करो, 31 अगस्त तक कंप्लीट कर लो हिस्ट्री। उसके बाद आपके पास 3 दिन है पॉलिटी करने के लिए। 1 सितंबर से स्टार्ट करो, 3 सितंबर तक पॉलिटी कंप्लीट करो। 2 दिन एनवायरनमेंट करने के लिए, 4th को स्टार्ट करो, 4th of सितंबर को स्टार्ट करो, 5th को कंप्लीट करो, 2 दिन ज्योग्राफी करने के लिए एंड 2 दिन इकोनॉमिक्स करने के लिए। अगेन 10 तारीख को आप क्या करना है कि जीएस को एक बार जो अभी तक पढ़ा है उसको एक बार रिवाइज़ करो और जीएस का एक टेस्ट लगा लो। Again test same exam setting में देना है कि आप एग्जाम के दिन जाके पैनिक वैनिक ना करो, कि एकदम ऐसा ना फील हो कि आप एग्जाम सेंटर में बैठ के आपको ऐसा ना लगे कि हम कोई दूसरे प्लानट पे ही आ गए, तो वैसा नहीं होना चाहिए। तो आप जब भी टेस्ट दोगे वो एग्जाम सेटिंग्स में ही देना। आगे एक बार जब आपका ये यहाँ पे जब आप 10 तारीख तक आते हो तो आपका सिलेबस एक बार कंप्लीट हो चुका है। आपने यहाँ पे देखो, आपने यहाँ पे साइंस कर लिया, यहाँ झारखंड कर लिया, कंप्यूटर हो गया, पेपर 2 हो गया, और इधर आपका 10 तारीख तक पूरा जीएस हो गया। ना फर्स्ट राउंड आपका सिलेबस का कंप्लीट हो गया है। तो फर्स्ट राउंड करने के बाद चिल नहीं करने लगना है। यहाँ से second round of marathon start होता है आपका। यहाँ पे आपको क्या करना है कि जो भी पहले पढ़ा या फिर जो भी कुछ छूट गया है इस राउंड में कवर करना है। यहाँ पे मैं आपको हर एक सब्जेक्ट कंप्लीट करने के लिए ऑन एन एवरेज 3 डेज़ दूंगा और यहाँ पे आपको बस रिवाइज़ करना है, याद करना है और कंसोलिडेट करना है जो आपने पहले पढ़ा। तो स्टार्ट करते हैं। 11 सितंबर से लेकर 13 सितंबर तक आपको साइंस करना पड़ेगा। 14 सितंबर से लेकर 16 सितंबर तक आपको झारखंड पढ़ना है। पेपर 2 करने के लिए मैं थोड़ा आपको ज़्यादा टाइम दे रहा हूँ क्योंकि सिलेबस इसका वास्ट है, तो मैं आपको टोटल 5 डेज़ दे रहा हूँ सिलेबस पेपर 2 को रिवाइज़ करने के लिए। 17 ऑफ सितंबर से आप स्टार्ट करो और 25 ऑफ सितंबर तक आपको पेपर 2 कंप्लीट कर लेना है। अगेन कंप्यूटर करने के लिए वापस से 2 दिन, कंप्यूटर बहुत छोटा है, 5-6 टॉपिक है, तो आराम से 2 दिन में रिवाइज हो जाएगा। 22 of September and 23 of September को आप कंप्यूटर पढ़ो। जीएस में अगेन मैंने आपको बताया था कि ज़्यादा टाइम देने का कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि 30 क्वेश्चन है, बहुत वास्ट सिलेबस है, पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन आएगा। तो आप जीएस में मतलब लाइक एवरेज भी मेहनत करते हो तो आपका जीएस में मोस्ट ऑफ the question हो जाएगा, तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। तो 24th of September and 25th of September को आप हिस्ट्री पढ़ना, 26th and 27th को आप पॉलिटी, 28th को एक दिन में एनवायरनमेंट आपका हो जाएगा, 29th को इकोनॉमिक्स कर लेना, 30th को ज्योग्राफी करना। तो यहाँ पे आपका जो कोर जीएस है वो कंप्लीट हो जाएगा। मैं आपको 3 दिन एक्स्ट्रा दे रहा हूँ अक्टूबर में, 3 दिन सीरियसली आप करंट अफेयर्स कंप्लीट कर लेना। करंट अफेयर्स कंप्लीट करने के लिए आप कोई भी मैगजीन आती है वो वहाँ से पढ़ लेना, तो आपका करंट अफेयर्स कंप्लीट हो जाएगा। Now after 3 of October आपको क्या करना है, यहाँ पे आपके पास टोटल 10 दिन बचेगा एग्ज़ाम तक। एग्ज़ाम आपका 14 को होगा या फिर 15 को होगा, तो अराउंड 10 डेज़ आपके पास बचता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा डर लगेगा, बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होगा दिमाग में, बट आपको इन सब इमोशंस को अपने ऊपर ओवर पावर्ड नहीं होने देना है। आपको कूल, कंपोज्ड एंड काम्ड रहना है इस दौरान और आपको रिवाइज़ करते रहना, करते रहना, करते रहना। आपका बस एक ही फोकस होना चाहिए कि बस आपको रिवाइज़ करना है। तो आने वाला जो ये 10 दिन है, जो इम्पोर्टेंट 10 दिन है, 4 तारीख से लेकर के 13 तारीख तक, जो 10 दिन है, आपको हर एक दिन एक पेपर उठाना है और उस पेपर को पूरा कंप्लीट करना है। 4 तारीख को आप साइंस उठाओगे और साइंस को पूरा कंप्लीट करोगे। 5 तारीख को झारखंड उठाना, झारखंड को पूरा कंप्लीट करना। एक कैच है यहाँ पे कि 6 को आप एक टेस्ट देना। टेस्ट ऐसा देना कि देखो, जिस दिन आपका एग्ज़ाम होगा उस दिन तीनों पेपर आपका एक साथ होगा, पेपर 1, फिर पेपर 2, फिर पेपर 3। तो टोटल आपको एक दिन में 6 घंटे बैठ करके एग्ज़ाम देना है। और ऐसा और भी कोई एग्ज़ाम और ऐसा और दूसरे एग्ज़ाम में नहीं होता है, तो आपका ऐसा कोई प्रैक्टिस भी नहीं होगा। तो आपको 6 घंटे बैठने का प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो आप एग्ज़ाम के पहले 2-3 टेस्ट अगर ऐसा लगा लेते हो तो आप एग्ज़ाम के दिन कंफर्टेबल रहोगे। तो 6 तारीख को आपको टेस्ट देना है, जिसमें आप पेपर 1 का टेस्ट दोगे, पेपर 2 का टेस्ट दोगे एंड पेपर 3 का टेस्ट दोगे। एकदम एग्ज़ाम सेटिंग्स में देना, सो that कि एग्ज़ाम के दिन आपको एलियन एलियन जैसा फीलिंग ना हो एग्ज़ाम हॉल में। 7 तारीख को पेपर 2 उठाना, पेपर 2 पूरा कंप्लीट करना एंड एक दिन एक्स्ट्रा दे दे रहा हूँ पेपर 2 करने के लिए, क्योंकि अगेन पेपर 2 का सिलेबस थोड़ा ज़्यादा है तो इतने कम टाइम में कवर नहीं होगा। तो 2 दिन है आपके पास 7 एंड 8 पेपर 2 को कंप्लीट करने के लिए। 9th को आपको कंप्यूटर करना है, 10 को आपको जनरल स्टडीज़ रिवाइज़ करना है। जनरल स्टडीज़ I understand कि बहुत ज़्यादा वास्ट है, एक दिन में नहीं होगा, बट अगेन जनरल स्टडीज़ का 30 क्वेश्चन ही है, तो ज़्यादा टाइम देने का कोई फ़ायदा नहीं है इधर। जितना रिवाइज़ होता है उतना रिवाइज़ करो, बाकी ऑप्शन देख करके आपको याद आ जाएगा जो पुराना पढ़ा हुआ है। 11th को आपको मैथ्स एंड reasoning रिवाइज़ करना है। हाँ, मैं आपको ये बताना भूल गया कि आपको मैथ्स एंड reasoning कब तक 3-3 घंटे हर दिन पढ़ना है। तो आपको मैथ्स एंड reasoning हर दिन आपको ये 30 सितंबर तक पढ़ना है, हर दिन 3 घंटे maths and reasoning. Maths and reasoning से टोटल 40 क्वेश्चन आएंगे। तो अगेन ये झारखंड जितना इंपॉर्टेंट है, और अगर आप हर दिन प्रैक्टिस में रहते हो तो आप आराम से ये वाला सेक्शन तो आप फोड़ दोगे। तो 11 को आप मैथ्स एंड reasoning उठाना। अगर आपने मैथ्स के लिए कोई फार्मूला बुक बना के रखा है तो वो पूरा रिवाइज़ करना। reasoning के लिए हर एक चैप्टर से 3-4 बेस्ट बेस्ट क्वेश्चन उठा करके प्रैक्टिस कर लेना, तो आराम से आपका मैथ्स और reasoning रिवाइज हो जाएगा। अगेन 12 तारीख को आपको वापस से एक बार फाइनल टेस्ट दे देना है, पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3। मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर इसमें स्कोर कम आ रहा है तो बिल्कुल भी टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। ऐसे भी कोचिंग वाले क्या करते हैं कि अपना जो टेस्ट सीरीज़ है उसको बेचने के लिए टफ क्वेश्चन सेट करते हैं, तो एकदम चिल करने का। अगर इसमें कम नंबर आ रहा है तो भी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप एग्ज़ाम के दिन आराम से फोड़ दोगे। इतना मेहनत अगर आप करते हो तो एग्ज़ाम के दिन आप पूरा फोड़ने वाले हो, तो एकदम चिल करो, कोई दिक्कत नहीं है। 13 तारीख मैं आपको दे रहा हूँ फाइनल रिविज़न करने का।
जो आपको सबसे ज़्यादा भूलता है वो आपको करना है यहाँ पे रिवाइज़। जैसे मेरे लिए लाइक मैं हिस्ट्री भूल जाता हूँ तो मैं हिस्ट्री रिवाइज़ कर लेता हूँ, पॉलिटी थोड़ा बहुत रिवाइज़ कर लेता हूँ। आपको जो भी इधर भूलता है, अगर मान लो झारखंड का कोई फैक्ट है, कोई ट्राइब है, अगर आप भूल रहे हो तो ये सब यहाँ पे रिवाइज़ कर लो। 14 को एग्ज़ाम है, the final day, जिस दिन आपका ये जो 3 मंथ्स का प्रॉपर प्लानिंग, प्रॉपर मेहनत जो होने वाला है, उस दिन सब कुछ एक पल में डिसाइड हो जाएगा। तो एग्ज़ाम आपको कूल कंपोज्ड माइंड से देना है। जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि मैं आपको सब्जेक्ट वाइज स्ट्रैटेजी भी बताऊंगा, तो देखते हैं कि सब्जेक्ट वाइज आपको क्या करना है, कैसे करना है। झारखंड तक तो आपको याद हो गया होगा कि 40 क्वेश्चन है झारखंड में। झारखंड में देखो टोटल 7 टॉपिक्स हैं, तो मैं आपके लिए क्या करूँगा कि 7 वीडियोज़ बना दूँगा, मैं 7 लेक्चर्स अपलोड कर दूँगा यूट्यूब पे फ्री, एंड मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड करूँगा। तो अगर आप वो वीडियो और वो नोट्स कंप्लीट कर लेते हो तो आपका झारखंड बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगा, एकदम टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। पेपर 2 के लिए आपको कहीं, अगर आप इंग्लिश ले रहे हो तो आपको कहीं कोई भी पेड क्लासेस लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम लोग यहाँ जोहार IQ पे आपको फ्री में पूरा इंग्लिश का कोर्स देने वाले हैं, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एक इंग्लिश का हमने सिलेबस एनालिसिस वीडियो भी डाल के रखा है, अगर वो नहीं देखा तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वो देखो और आपका सारा डाउट्स उधर क्लियर हो जाएगा। बाकी इंग्लिश के लिए हम लोग वीडियोज़ अपलोड करेंगे। मान लो एक शॉर्ट स्टोरी है तो पहले एक वीडियो डालेंगे जिसमें आपको पूरा शॉर्ट स्टोरी पढ़ाया जाएगा और उसका एक MCQ video लेके आएंगे जिसमें उस शॉर्ट स्टोरी से रिलेटेड आपको पूरा MCQ practice करवा दिया जाएगा और आपको वो PDF भी प्रोवाइड कर देंगे। तो उससे आपका क्या होगा कि आपका पूरा इंग्लिश कवर्ड हो जाएगा। आपको रिवाइज़ करने के समय बस वो PDF खोल के एक बार क्लास थ्रू कर लेना है और आपका पूरा इंग्लिश रिवाइज़ हो जाएगा। और यहाँ पे आप 100 क्वेश्चन आपका कंफर्म बहुत अच्छे से हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि जनरल स्टडीज़ में क्या करना है। जनरल स्टडीज़ में ऐसा होगा कि हम जोहार IQ की तरफ से हम लोग आपके लिए एक मैराथन वीडियोस लेते आएंगे। जैसे हिस्ट्री के लिए एक मैराथन, पॉलिटी के लिए एक मैराथन, एनवायरनमेंट के लिए एक मैराथन, ज्योग्राफी के लिए एक मैराथन, एंड PDF भी आपको दे देंगे, तो उधर से आपका नोट्स भी हो जाएगा। बाकी कुछ कुछ चीज़ अगर मान लो कि वीडियो में कवर नहीं हो पा रहा तो मैं आपको बता दूंगा, वो आप लूसेंट से पढ़ लेना। तो इधर आपका जनरल स्टडीज़ बहुत आराम से बहुत अच्छे से कवर हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे ये पूछ रहे हैं कि मैथ्स और reasoning कैसे करें, तो मैथ्स और reasoning मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे SSC के टीचर्स हैं, वो यूट्यूब पे बहुत सारा फ्री कंटेंट देते रहते हैं, तो उधर से आप कर लेना। अगर मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँ तो 2-3 टीचर मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ। एक रामो सर है, उनसे मैथ्स पढ़ना बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, या फिर आप आदित्य रंजन से भी कर सकते हो। तो इधर से आपका मैथ्स और reasoning हो जाएगा, एकदम टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपसे कुछ पर्सनल बातें करना चाहता हूँ।
I understand कि ये जो अभी 3 मंथ है बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है, it is going to be very tough, but ये जो सपना आपका है, अगर उसको रियलिटी बदलना है, अगर उसको आपको रियलिटी बनाना है, तो मेहनत भी आप ही को करना पड़ेगा। अगर आप आज मेहनत से भाग रहे हो तो समझ लो कि JSSC cgl भी आपसे बहुत दूर भागते जा रहा है। तो प्लीज़ मेहनत करो, ये 3 मंथ्स बस मेहनत कर लो, आगे बहुत अच्छा ज़िंदगी आप बिताओगे अगर आप JSSC cgl crack कर लेते हो तो। सो प्लीज़ मेहनत करो। बाकी अगर ये प्लान का अगर आप 90% भी फॉलो कर लेते हो तो सिलेक्शन आपका पक्का हो जाएगा। सो प्लीज़ एक स्ट्रैटेजी बनाओ, हो सके तो ये स्ट्रैटेजी को बिल्कुल कॉपी पेस्ट मार लो और बस ये स्ट्रैटेजी पे स्टिक रहो। बार बार स्ट्रैटेजी बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि स्ट्रैटेजी बार बार बदलना is not a good option. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो please like the video, subscribe करो चैनल को और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you and all the best.